नमस्कात दोस्तो, हार तव नहीं होती, जव कोई फिजेकली हारता है, असल में हारता होती है, जव इंसान मन से हार माल लेता है, नमस्कात देरादे, स्वागत आप सभी का अपने यूट्यूबी चैनल गीतेकन रासी पल्मन, आज अम पात करने जा रहें सिंगरासी वालों की सिंगर आसी वालों को 10 सितंबर दिन मंगलवार कैसा रहने वाला है उन्हें आने वाले समय में किन-किन चुन सापता रहना होगा और सिंगर आसी वालों को आने वाले समय में वे कौन-कौन से कुसकवरी मिलने वाली है तो दोस्तो आये शोड़ आपको बताएंगे सिंगर आसी वालों को पारक वर जीवन कैसा रहेगा, उनका बी नीश प्यापर केसा चलेगा, उनका प्रियम समझ कैसा रहेगा और साथे साथ उनका स्वास्त कैसा रहेगा तो दोस्तो आए शुड़ों आके संपूर रस्पूर बताएंगी अगर दोस्तो आपकी विश्ण रासी है तो इस वीडियो को पूरा देखेंगे दोस्तो अज मंगलवार है हनमान जी कदेने कमेंट मूँ दोस्तो चैसलिव रिवल लिखें हनमान जी आपकी मनो कामना पूरी करें दोस्तो वीडियो को लाइक करें अकर कर आप चैनल पह पहली बार आए तो इसे सस्काजर जरू करें और साथे साथ बेल एकन ओल पर दवाएं ताकि आपको आने वाली नोटिफिकेस्टा मिल सके दोस्तो अब बात करते हैं आज के पंचांगी 18 सितंबर 24 दिरमंगलवार आज के जित्ते सब्त में आज का नचतर अनुरादा नचतर पचे चाहता है सुकल पचे आज सुर उतर होगा सुबच 6 बच के 3 मिनट पर और सुर अस्त होगा सम 6 बच के 32 मिनट पर दोस्तो आज का सुब समय है सुबच 11 बच के 13 मिनट से दुपर 12 बच के 43 मिनट तक रहेगा दोस्तो आज आपको सुब कर करना चाहते हैं आज आपका लखी लमर फाइब और सुबरंगे गुलावी और हलका हरा। दोस्तो अब बात करते हैं आज के रासीपल के बारे में आज के दिन कैसा रहेगा आगी जानते हैं। तो दोस्तो किसी संत पुरिस या आपके माता पिता का आसिरवाद आज आपको मासिर सांतिक प्रदान करेगा। इंत्यार कर रहा है जिसको आपकी जरूरत हैं। आपका जीवन साती आपको ज्यादा खास वक्ते देने वाला है। आज का दिन उन्हें चंद दुनों जैसा है जब घड़ी की सुईयां बहुत दीरे दीरे हिलती हैं। आप लंबे समय तक बिस्तर में पड़े रहते हैं लेकिन इसके बावजूद भी आप खुद को तरोताजावी महसूस करेंगे और इसकी आपको काफी जरूरत भी है। साथी साथ सेयत के लियाज से ये समय अब दी आपके लिए अतिमेहत पूर हैं क्योंकि इस दोरां आपको साथ सम्बंदी कष्टों का सामना तो नहीं करना पड़ेगा परन्तु बावजूद इसके आप खुद को सेयत मन रखने के लिए योग और ब्यायाम को अपने दिन च में आपके ऊपर मुख को रूप से महरवान है इसलिए आपको भी दन और पैसे को सही महत्तो देते हुए उसे अपने हातों से फिसलने से रोकना होगा आज आपका पारेगाज जीवन अधिक अनुकुल रहने की संभावना है क्योंकि आपकी कुंडली में गिरों की वेतर इ दिकाई दे रही है यह अनुकुल इस्ति आपके पारेगाज सदस्यों को हर प्रकार की मांसिक परेशानी से नेजार देलाते हुए एक दूसरे की पित्ति उनका भाईचार बढ़ाने में मददकार सेद्ध होगी इस समय परवार के करीव करीव हर सदस्य के बिहार बहुत अ सब्सक्रापती होगी आपके सास और प्रक्रम में भी कमी आएगी आप इस समय में खुद को वैद अकेला और असाय महसूस भी कर सकते हैं दिन की सुरवात में विद्धार्तियों के लिए काफी वैतर रहेगी और फिर अंतर तक आप सामने से भी काफी अच्छा प्रिदसन क कर पाएंगे हाला कि उसके बाद आपको कुछ गरेल मुद्धों की कारे छोटी मुटी चनोतियों से गजनना होगा इसलिए अपनी एकाकरता को बनाये रखें अध्यन में रूची स्वास्त की प्रति साफदानी और मानसिक तनाव से खुद को जितना संभवों दूर रखने का प्रयास करें और हो सके तो प्रतित्र हनवान चली सका पार्ट करें जो आपके लिए लावकारी सिद्ध होगा साथी साथ आपको बताएं कि आप सोचने से पहले दो बार सोचें अंजाने ही आपका नजरिया किसी के भावना को ठेस पहुचा सकता है आज दनला होने के आपके प्रिये को ऐसास होगा कि आप उनका कितना खयार रखते हैं और आपका हम्दम आपको पूर्दिन याद करता रहेगा उसे कोई प्यारा सत्य देने की योजना बनाएं और इसे उसके लिए एक खुशूर दिन में तब्दिल करने की बारे में सोचें सहर से बार यात् जारा आराम दायक नहीं रहेगी लेकिन आवस्यक जान पेचार बनाने के लियास से फायदवन सावित होगी जीवन साती के साथ आज का दिन बहुत बड़िया घुजनने वाला है आज आप किसी पेड़ की छाओं बैठकर या किसी पेड़ के पास बैठकर आप दोनों आपस को बहुत याद करेंगे परन्तु वो काम की विस्तता की कारण आपसे मिलने या बात करने में अस्मर्त होंगे जिससे आपका मन दुकी वाह उदास रह सकता है और आप खुछ हद तक खुद को अकेला भी मैसूस कर सकते हैं साथी दोस्तों कई बैवाक जातकों के जीवन का स साथी साथ दोस्तों आज का दिन तीपर भावनार को नाम रहेगा रोमेंस के नाम पर आपकी मांगय तो भड़ी हैं लेकिन आपने पार्टनर की भावना की सक्ती और उने की साहएता को काफी कम करके आका हैं अगर आप अपने रिस्ते के हिसाब से अपनी मांगय को आप की प्रती आपको वह सुकुन भी देगा और आपके लिए काफी आर्मदाय की सित्धोंगा दूस्तों अब बात करते हैं आपकी हेल्तिक बारे में आपका स्वास्त कैसा रहेगा आगी जानते हैं तो दोस्तो आज आपका स्वास्त कली की अपेच्चा बहतर रहेगा लेकिन कुछ जातकों को आज पेट समंदी कोई हलकी पुली की समस्या का सामना करना पड़ सकता है जैसे पेट दर्द या पाचन संबंदी कोई समस्था हो सकती है इसलिए जितना हो सके वहर की तली बुनी वा तेज मसालेदा चीजों का सेवन करने से बचे हैं तो आपके लिए वहतर होगा साथी साथ आप अपने खान पाना के ध्यान रखें और अपने स्वास्तों को अच्छा रखने के लिए रोजाना योगा बैयाम करते रहें नवस्काद दोस्तो रादे रादे और साथी साथ बेल एकन ओल पर दवाएं ताकि आपको आने वाली नोटिफिकेस्टा मिल सकेएं